नमस्कार सातियों मैं दिपंकर समद्दर चार्टर अकाउंट और आपका दोस्त बिजनेस ग्लोग असेट एक अपरेल 2019 से कुछ इंपॉर्टेंट बदलाव हुए जो आपको जानना जरूरी है और इकडम ध्यां से सुनियेगा सबसे पहला विज्या बैंक और देना बैंक ये दोनों मिलकर चले गए हैं बैंको बडोदा में एक बाद फिर से विज्या बैंक और रेना बैंक का विले हो गया है, मर्जर हो गया है बैंक आप बढ़ोदा में, अब से ये पूरे मिलाकर बैंक आप बढ़ोदा ही कहलाएंगे दूसरा, प्रोविडेंट फंड एकाउंट जो होता था जब भी कोई एक जगा से दूसरे जगा पर नौकरी छोड़ कर जाता था वहाँ पर भी एक और नया प्याफ एकाउंट खुलता था, इस एकाउंट और उस एकाउंट को जोडने में प्राब्लम जा देती लेकिन आप ये प्राब्लम सॉल्व कर दी गई है अब यूनिवर्सल एकाउंट नंबर का कंसेप्ट आया है जिससे पुराने एकाउंट से नया एकाउंट को स्वतर ही जोड़ दिया जाएगा उसके लिए कोई स्पेशली महनत करनी की जरुवत नहीं है और कोई भी जटिल प्रक्रिया नहीं होगी तीसरा चीज, दिल्ली से कहीं पर भी यात्रा करना है टर्मिनल टू से कोई भी डुमेस्टिक यात्री एगर कहीं पर भी यात्रा करना चाहेगा तो उनको एक स्टेप उनको जाने का जरुवत नहीं पड़ेगा इसका मतलब यह है कि जो जाते साथ पहले चेक इन में जाना पड़ता था, वहाँ पर सारा चीज़ करना पड़ता था, उसके बाद next step में security में जाना पड़ता था, बोर्डिंग के लिए, तो अब सीधा वो बोर्डिंग में चला जाएगा, तो मुझे ऐसा लगता है कि 15 मिनट से लेके 45 मिनट तक का समय हर एक यातरी का यहाँ पर बचने वाला है, रेल यातरा के समध में आपको बताना चाहता हूँ कि अब जॉइंट PNR सिस्टम उन्हों ने बनाया है, जो कि बहुत important है, और example मैं A जगह से B जगह पर मैं ट्रेन से यातरा करने वाला हूँ और B से मैं C जगह जाने वाला हूँ, लेकिन क्या होता है, A से B जगह जब मैं पहुचा, तो उसमें ही ट्रेन इतनी लेट हो गए कि B से C वाली ट्रेन मेरी छूट गए, इसका मतलब एक लेट के कारण मेरे दूसरा ट्रेन छूट जाता है, तो फिर मेरे पैसे भी लॉस होते हैं और मेरे पूरा समय भी लॉस हो जाता है, तो इस चीज से बचने के लिए joint PNR का concept applicable हो गया है एक अपरेन से, इसका मतलब अगर मुझे डबल यात्रा करनी है, A से B जगह और B से C जगह बहले वो अलग ट्रेन होगी, लेकिन उसका PNR सेम बनने वाला है, अगर A से B जगह जाते हुए मेरा ट्रेन लेट हो जाता है और दूसरा ट्रेन मैं नहीं पकड़ पाता हूँ, तो वो पैसे मुझे वापस से नहीं लगेंगे, मैं किसी दूसरे ट्रेन में जा सकता हूँ और मुझे एक रुपए भी नहीं लगने वाले हैं, हाउजिंग सस्ता हो जाने वाला है, जो भी अंडर कंस्ट्रक्शन हाउस है, जो प्रॉपर्टी है, तो उसमें 12% GST के जगह 5% लगने वाला है, तो यहीं पर 7% का सीधा फरक आ गया, एक परसेंट मात्र टैक्स देने की ज़रुवत पड़ेगी, तो बहतरीन मौका है अब आगे हाउस प्रॉपर्टी खरीदने का, म्यूच्वल फंड में निवेश सस्ता हो जाने वाला है, क्योंकि उसमें जो काफी सारे चार्जेस लगते थे, IMC चार्जेस और कुछ स्पेसिफाइड चार्जेस हैं, वो चार्जेस कम कर दीगे हैं, इसका मतलब जो हम पैसा लगाते हैं, उसमें चार्जेस कम कटेंगे, तो हम लोग जादा पैसा हमारा इन्वेस्टेट रहेगा, और हम लोग को रेटन मिलने के संभावना जादा रहेगी, मैट फॉर्म मतलब फिजिकल फॉर्म में अब शेयर कभी सेल नहीं होने वाला, हमको डीमैट फॉर्म में कनवर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम श एक्ट्रिसिटी मीटर ले पाए, हाट के मरीजों के लिए या फिर जो मरीज होने वाले उनके लिए थोड़ा दुख की खबर है, कि हाट में ऑपरेशन के दौरान जो हाट का स्टेंट लगाया जाता है, अब वो स्टेंट हो जाएगा महेंगा, इसका मतलब यह है कि आप ल 2008 के ड्त के पर आकडो के हिसाब से, परंदू अब 2012 से 2014 के ड्त के आकड़ी लिये जाएंगे, जिसके हिसाब से डेत का possibility पहले से कम है इसका मतलब risk पहले से कम है इसका मतलब premium भी पहले से कम होने वाला है तो ये फाइदा हमको होने वाला है life insurance जरूर कराईएगा life insurance में आपका premium अब कम होने वाला है अब life insurance कराना हुआ बहुत सस्ता तो दोस्तों ये कुछ important changes थे जो कि 1 अपरिल 2019 से लागू है हमारे लिए कुछ फाइदे मन्द है और heart वाली बात मत भूलिएगा अपने आपको मजबूत रखना जरूरी है आप लोग से नुरोद कि comment जरूर करिएगा मैं comment का जवाब जरूर देता हूँ और like subscribe बिल्कुल करिएगा आपका प्यार मुझे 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 रखनाएगा बहुत बोदिन मिला